माजून फलासफा एक बहुत ही प्रसिद्ध यूनानी औषधि है। आज मैं आपको इसी औषधि के प्रमुख घटक द्रव्यों के साथ साथ इसके लाभ के बारे में बताऊंगा, साथ ही साथ इसे प्रयोग करने की विधि और सबसे अंत में मैं आपको ये बताऊंगा कि आखिर मैं क्यों इस दवा को प्रयोग नहीं करता हूं। तो चलिए बिना देर किए प्रारंभ करते हैं और प्रारंभ करते हैं घटक द्रव्यों के साथ। तो इस औषधि के प्रमुख घटक द्रव्य हैं मुनक्का, सोंठ, काली मिर्च, पीपली, दालचीनी, विभीतकी, चित्रक, जरावद, मुदहरज, जिसे हिंदी में ईश्वर मूल या ईश्वर मूल के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इसमें सालम मिश्री, चिलगोजे के बीज, नारियल की गिरी और बाबूना की जड़ और उसके बीज का प्रयोग किया जाता है। बाबूना का लैटिन नेम है कैमोमिला। नाम हो सकता है आपने कहीं ज़रूर सुना हो, अगर आप होम्योपैथिक दवाइयों की थोड़ी जानकारी रखते हो तो आपने ये नाम ज़रूर सुना होगा। इन सब के अलावा माजूम के रूप में परिवर्तित करने के लिए इसके अंदर शहद और चीनी का प्रयोग किया जाता है। चलिए अब जल्दी जल्दी लाभ के विषय में जान लेते हैं। तो प्रमुख तौर पर हमारे मूत्र व संस्थान व उसमें सम्मिलित सभी अंगों से संबंधित समस्याएं, जैसे यूरिक एसिड या फिर यूरिया का बढ़ जाना, क्रिएटिनिन का बढ़ जाना, पेशाब रुक रुक कराना, पेशाब करते समय जोर लगाना पड़ता हो, उस पर नियंत्रण ना रह पाता हो, पेशाब पैंट में ही निकल जाता हो, जैसी समस्याओं को दूर करने का यह औषधि कार्य करती है। साथ ही साथ जननांगों को भी बल प्रदान करने का कार्य करती है, जिसके कारण न केवल मूत्र व संस्थान से संबंधित विभिन्न रोगों में इससे लाभ प्राप्त होता है, बल्कि हमारी किडनी, हमारे गुर्दे से जुड़े रोगों को भी यह लाभ प्रदान करती है, हमारे जननांगों को भी यह बल प्रदान करती है। इसके प्रयोग से शुक्राणुओं की गुणवत्ता बढ़ती है, वो अपना कार्य अच्छी प्रकार से करते हैं और इसी कारण शुक्राणु की संख्या में कमी आने की अवस्था में भी इस औषधि का प्रयोग साधारणतः किया जाता है। इसी के साथ यह औषधि यौन क्षमता में भी वृद्धि करने का कार्य करती है, वीर्य को गाढ़ा और पुष्ट बनाती है, साथ ही साथ हमारे हृदय और मस्तिष्क को भी बल प्रदान करती है, यकृत को बल प्रदान करती है, पाचन क्षमता में वृद्धि करती है। इसके अलावा बहुत से हकीम इस औषधि का प्रयोग बहुत अधिक हस्तमैथुन के चलते उत्पन्न नपुंसकता की अवस्था में करना पसंद करते हैं। बहुत ही उत्तम वाजीकारक औषधि है। वहीं गुर्दे से संबंधित समस्याओं को दूर करने के अपने गुण के परिणाम स्वरूप अधिकतर जोड़ों के दर्द से पीड़ित रोगियों में भी इस औषधि के प्रयोग से लाभ की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ पाचन तंत्र को भी यह बल प्रदान करता है, तंत्रिका तंत्र को यह बल प्रदान करता है और अपने इन गुणों के चलते हमारे अंगों पर हमारा नियंत्रण अधिक बेहतर हो पाता है। बात करें मात्रा की तो चार से दस ग्राम की मात्रा में इसका प्रयोग दिन में दो बार गर्म दूध या गर्म पानी के साथ किया जाता है। अब बात कर लेते हैं कि आखिर क्यों मैं इस दवा का प्रयोग अपनी प्रैक्टिस में नहीं करता हूँ और इसका कारण है इस दवा में प्रयोग किया गया शहद। दरअसल यूनानी पद्धति में शहद को अधिकतर गर्म करके ही औषध में प्रयोग किया जाता है और आयुर्वेद में ऐसा करने की सख्त मनाही है, और इसी कारण मैं इसे प्रैक्टिस में अपनी रोज़मर्रा के चिकित्सीय योग में प्रयोग नहीं करता हूँ। आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।